तो आज हम बनाएंगे एक लूदियो, जी हांगा पे लूदियो तो स्केल हमें लगेंगा काड़बोड, स्केल, पेंसिल, सीजर, पेंद, और एक मोटा काड़बोड और कलर, तो चलो शुरू करते हैं बनाना लूदियो, सबसे पहले आप स्केल लीजिए और पेंसिल लीजिए, उससे आप काड़बोड बे एक स्क्वेर बनाएए 25 इंटर 25 सिंटिमेटर का स्क्वेर आप यह स्क्वेर रचे से बना लीजिए और उसके बाद कर लीजिए गाँ दो मैंने यह स्क्वेर बना लीजिए और अब टाइम में कातने का, इस तरह आपको कातना है इसके बाद आप इस पर स्क्वेर स्क्वेर काती है यानि आपको इसके उपर स्क्वेर ड्रा करने है 2.5 सिंटिमीटर का एक स्क्वेर ऐसे ही 15 स्क्वेर आपके बन जाएंगे 1.5 सिंटिमीटर की बॉर्डर भी सोलनी है कुछ इस तरह मार करके बाद में आप इसे द्रा कर लीजिए याद रहे आपको याप पैंसिल से करना है पैंसिल टाकि हम उसके बाद इरिश कर सकी सक्वेर बाद में आपके बाद में झाल झाल इस तरह आप लाइन्स बना लीजिए 1.5 सेंटिमेटर के गैब में दोनों ताफ से इस तरह कर लीजिए और आजुबादी से एक एक सेंटिमेटर के गैब सो दीजिए का इस तरह स्क्वेर शीट खाट लीजिए पैब अुँबादी ओल्रेश चैजिए झाल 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 तो ये मैंने सारे स्क्वेर्स ड्राव कर लिये हैं अब जहाँ जहाँ में पेंसे लाइन कीजिनाँ आप उस उस जगाँ पे ही कीजिए कई और लाइन ड्राव मत कीजिए का पेंसे जैसे कि आपको फोटो में लिखराए वैसे ही करना है तो ये 6 x 6 cm का मैंने बड़ा बॉक्स ड्राव किया है जो आपने 1 cm की गयर सोरी थी उसके बाजी में ही उसके बाद में मैंने 3 लाइन सोरी है और उसके बाद वैसा ही और एक स्क्वेर ऐसे आपको 4 तरफ से 4 बले स्क्वेर दिखाएंगे और ऐसे ही 3 लाइन और बिट में एक सोटा डबा तो आप इस तरह पेंसे कर लीजी बाद में हम पेंसिल का इरेस कर लेंगे है झाल का इब sour यह कि वैसा ही Там नहीं में वहाल दो भी वैसा ही है आपको 5 तरह पीजी आपको 10 से कर लेजां आपको 9 यह जो बाद में लेड़ तो ये मेरा बन क्या है पैंसे मैंने डार कर लिया है अब आप जो पैंसिल का है वो एरेश कर सकते हैं तो लीजी एरेश है आश्र कर लिये एरेश करना अब जिन जिन बॉक्स पे मैं जो जो कलर भर रहा हूँ हूँ आप बढ़ लीजी आप कोई भी चार कलर चूज कर सकते हैं तो इस तरह आपको चार कलर कर लेना है कई और कलर मत कीजी का अब हम जो ये बारे बॉक्स है उसके अंदर चार स्क्वेर का द्रॉ करेंगे जिसके अंदर हम गोतिया रखते हैं शुर्वात शुर्वात में जहां रहती है एक स्क्वेर टू पैंट फार सेंटिमेटर इंटू टू पैंट फार सेंटिमेटर का होंगा तो आप इस तरह द्रॉ कर लीजिए तो मैंने कुछ इस तरह द्रॉ कर लिया है अवा बीज में इस तरह कर लिया है पास में लीजिएगा वह बात में करेंगे पहले हम एरो बनाएंगी जी यहां अक्सर बहुत सारे लिदियां में ऐसे एरो हमें दिखने को मिलता है तो हम भी ऐसे एरो बनाएंगी कुछ इस तरह एरो बना लीजिए कुछ इस तरह बनाने के बाद अब मैं जो कलर जाज़ा करना हूं उनन डबो में आप बेक कर लीजिए द्यान रहे अगर ग्रीन लाइन है तो फिर उसके राइट साइड में ही ग्रीन होना चाहिए लेफ साइड में कोई और साइड में नहीं होना चाहिए ऐसे ही चारो तरफ कर लीजिए तो यहां इसा तैक की वहां से ग्रीन गोती निकलती है और पूरा राउंड मार के उस ग्रीन लाइन के अंदर चली जाती है तो इस तरह हमने बना लिया है लोडियो अब हम बीच में कुछ इस तरह क्रॉस कर लेंगे उसके अंदर भी हम कलर भारेंगे अगर गोतिया पूच जाती है तो वह प्लेयर जीत जाता है चारों गोतिया पूचने के बाद इसके बाद हम डाइस और गोतिया भी बनाएंगे इस तरह आप कलर कर दीजिए जैसा कि मैं कर रहा हूँ यह कलर कर लिया है मैंने अब बार यह स्टार्स बनाने की जी हां इस स्टार्स पर जो भी गोति आती है उस गोति को कोई माल नहीं सकता हम इस स्टार्स को कलर भी करेंगे चारो कलर से कलर करेंगे अब भी कर लीजिए मैंने चारो तरफ से कुछ इस तरह स्टार्स बना लिये हैं अब बार यह गोतिया बनाने की तो पहले एक कार्बोर्ड लीजिए और आप उसके शोला पिसे श्कार्ट लीजिए या तो फिर आप सीधा कलर फूल बटन्स भी ले सकते हैं चार अलक कलर के बटन्स तो मैंने ये 16 पीसे शकाट लिए है एक कलर का एक पीस इससे हम कलर करेंगे ताकि अच्छे से हमें समझ में आचाए कौनसे गोटी कुंसी है तो हम चार को करेंगे ब्लू कलर चार को यलो चार को ग्रीन और चार को रेड़ तो कुछ इस तरह आप कलर कर लीजिए अबाली है डाय चार क्या पार कुछ उता कर लूंने नहीं है बनाने की तो सबसे पहले जैसे में ड्रोग करना हूँ वे इसे ड्रोग कर लीजिए ना हाँ हाँ जा हाँ भुँ कर लुँ कर लोगे और है अश्वाची मैं ड्रीश सबस्टर में देखे ड्रीश मैं ड्रीश सबस्टर आपकु अझाची अजहीडिक जही जहीं, एलांगजी तरयें. तो को कुछ इस तरह द्रो कर लेना है और उसे कातना भी है तो चार साइड सीडी और दो आजू बाजू में हमने इसे स्क्राइड बनाई है और एक एक्स्ट्रा बनाएं जाकि हम उसे अच्छे से चुपका पाएं यह एक्स्ट्रा वाला यह एक एसे ही पूरे इस लाइन में है चार और आजू आजू में यह दो तो पूरे हो गए छे साइड जैसे की देते हैं अब आप इसका क्यूग बना लीजिए मैं आपको बना के बठाता हूं हम इसे अच्छे से चुपका भी लेंगी यह बन गया क्यों और इसे हम चुपकाने के लिए उस करेंगी बन गया इसे चुपकाने के बाद बन जाएंगा हमारा एक अच्छा सा क्यूग जिसके उपर हम नमबर लिखेंगे तो आप यह ग्लू से चुपका लीजिए कर दो कर दो कर दो जचता दिर हुआएएएएएएएएएएएखर। अब आप इसके आपना बाइस लिग लिगी आपना बाइस लिगी लिगी लिगी। यह बन गया हमारा डाइस अच्छे से बाग कर दाए और यह हमारा लू लियो तो अब आप इस तरह खेल सकते है नहीं अच्छा हमारे डाइस लू दियो सब तयार है अब आप इसे खेल सकते हैं यह दाइस आजी लू दियो इस वीडियो को लाइक करना ने भूले अगर आप इस टेनल पर नए है तो कर अब बाए को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में तब तक बाए-बाए अगर आपको कुछ और सिखना हो तो कमेंट बॉक्स में आप डाल सकते हैं अधि इस वीडियो के पर कमेंट किजी किसा लगा को यह वीडियो बाए झाल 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 झाल